दिल्ली के प्रोफेसर रतनलाल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वे bahraich दंगों और चुनावी धांधली पर खुलकर चर्चा कर रहे हैं। वीडियो की शुरुआत में उन्होंने राहत इंदौरी की मशहूर पंक्ति सरहद पर तनाव है क्या, पता करो शहर में चुनाव है क्या का जिक्र करते हुए अपनी बात रखी। उनका कहना था कि bahraich की हिंसा राजनीति से प्रेरित है और इससे सरकारी संरक्षण मिला है। प्रोफेसर रतनलाल ने आरोप लगाया कि इस प्रकार की घटनाएं चुनावी फायदे के लिए की जाती हैं ताकि जनता का ध्यान असल मुद्दों से भड़काया जा सके और हिंदू मुस्लिम की राजनीति की जा सके। उन्होंने हरियाणा चुनाव पर भी गंभीर सवाल उठाए और दावा किया कि नतीजों में धांधली हुई है। उनका मानना है कि लोकतंत्र को मजबूत बनाने के लिए इन गड़बड़ियों पर खुली चर्चा और जांच होनी जरूरी है। अपने बयान में प्रोफेसर रतनलाल ने विपक्षी दलों की निष्क्रियता पर भी सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा कि विपक्ष अब जरूरी मुद्दों पर सड़कों पर विरोध नहीं करता, जबकि देश के मौजूदा हालात में यह बहुत जरूरी है। उन्होंने चिंता जताई कि अगर प्रोटेस्ट की संस्कृति खत्म होती रही तो लोकतांत्रिक व्यवस्था कमजोर हो जाएगी। प्रोफेसर रतनलाल ने अपने विचारों को विस्तार से साझा करते हुए कहा कि राजनीति और चुनावी प्रक्रियाओं में पारदर्शिता बनाए रखना बेहद जरूरी है। उन्होंने जोर देकर कहा कि समाज को सतर्क रहना चाहिए और हर तरह की अनियमितताओं पर सवाल उठाने से पीछे नहीं हटना चाहिए। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा प्रोफेसर रतनलाल ने अपने उस पूरे बयान में।
संक्षेप में मैं राहत इंदौरी की शेर से मैं शुरू करता हूं। सरहद पर तनाव है क्या, पता करो चुनाव है क्या। अगर आज राहत इंदौरी होते तो क्या लिखते? बोले मोहल्ले में तनाव है क्या, पता करो चुनाव है क्या। और bahraich का जो घटनाक्रम है, मुझे मुजफ्फरनगर याद आ रहा है कि उस समय अमित शाह जनरल सेक्रेटरी बनाए गए थे और मुजफ्फरनगर जो दंगा हुआ था, जो वायलेंस हुआ था, उसके बाद किस तरह से कम्युनल एटमॉस्फेयर बनाया गया उत्तर प्रदेश में, हमें याद है। उसका रिजल्ट क्या हुआ आप सब देख सकते हैं। हम लोग तो सोशल मीडिया के माध्यम से ही bahraich को पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, और जिस तरह से रिपोर्ट्स आ रही हैं, पुलिस ने भी अपनी गलती मानी है। हम लोग दिल्ली में जब बैठते हैं तो एक छोटा सा धरना प्रदर्शन कहीं दिल्ली विश्वविद्यालय गेट पर हो, चाहे जंतर मंतर पर हो, चाहे कहीं भी हो, पुलिस से परमिशन लेते हैं। कम से कम दसियों बार पुलिस और IB CID के लोग फोन करते हैं हमसे, कितने लोग होंगे, कौन लोग बोलेंगे, तमाम इस तरह के प्रिकॉशंस लिए जाते हैं और हमसे इंफॉर्मेशन लिया जाता है। जब यह पता था कि भाई ये दुर्गा पूजा विसर्जन होना है और इतना सेंसिटिव मामला है, तो रूट किसने बनाया उधर से, और रूट बनाया या नहीं बनाया पुलिस, वो जो वीडियो हम लोग देख रहे हैं कि जिसमें एक घर पे चढ़ के एक लड़का वहां से हरा झंडा उतार रहा है, उसकी जगह भगवा लहरा रहा है, क्या पुलिस वहां पे नहीं थी? लोग मोबाइल से वीडियो बना रहे।
पुलिस नहीं थी वहां पर। अगर पुलिस नहीं थी तो इससे लगता है कि इसमें कुछ इंटरेस्ट इन्वॉल्व है और कहीं ना कहीं से प्रायोजित है। इसलिए हम पहले तो सबसे पहले एक जुडिशियल इंक्वायरी या सीबीआई इंक्वायरी की मांग करते हैं। इस पर निष्पक्ष जो है तरीके से इस पर एक तरह से इन्वेस्टिगेशन हो कि पुलिस आखिर क्या कर रही थी वहां पर। एक बच्चे की वहां पे हत्या भी हो गई, क्या कर रही थी। तो इसलिए चुनाव के पहले इस तरह से हिंदू मुस्लिम कराना, तो मैं सबसे पहले अपील करता हूं कि जो भी शांति अमन पसंद लोग हैं, इस तरह जिनको रक्षा करनी है धर्म की, उनको करने दें। आप अपने घर में रहें और खास तौर से विशेष रूप से जो दलित पिछड़े समुदाय के लोग हैं, अपने शिक्षा पर, अपने पढ़ाई लिखाई पर, अपने आर्थिक उन्नति पे, नौकरी पेशा पे ध्यान दीजिए। इस तरह के धार्मिक उन्माद से बचे। एक तो सवाल ये है कि एक ही अभी दो जगह चुनाव हुए हैं, दो जगह होने हैं, उसके पहले एक तरह से एक्सपेरिमेंट के तौर पर मुझे लगता है कि bahraich का इस्तेमाल किया जा रहा है। एक मुद्दा मैं ये कहना चाहता हूं। दूसरा, जो गौतम साहब ने विस्तार से कहा कि लोकसभा चुनाव के पहले आपने देखा होगा कि कितने हम लोगों ने इसके लिए आंदोलन चलाया, आप लोग को भी बुलाया बार बार, और चुनाव आयोग चुनाव के बाद सारे मीडिया वालों का, आप लोग का और हम लोग का, सबका मजाक उड़ा रहा था, सब मजाक उड़ा रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चीफ इलेक्शन कमिश्नर। आज हरियाणा से जो रिजल्ट आया है और जिस तरह की हेरा फेरी के दृष्टांत वहां पे एग्जाम्पल्स आए हैं, 99% 90 से ज्यादा चार्ज है मशीन। मैं तो कहता हूं जहां पे आपका जो मशीन लगता है ना इन आउट आने वाला, क्या बोलते हैं उसको, पंचिंग मशीन जो है, कुछ और बोलते हैं, ध्यान से उतर गया, उसमें दिन भर खाली वकील जज लोग खाली हाथ लगा के देखे हैं, बायोमेट्रिक लगा के देखे बैटरी कितना खत्म होता है कितना नहीं खत्म होता है, इसी से टेस्टिंग हो जाएगी। जब हजारों की संख्या में वोट्स पड़ रहे हैं तब भी इतना चार्ज रहना कि किस ओर इशारा करता है। तो हम लोग तो पहले से आश्वस्त हैं कि इसमें धांधली होती है, मशीन भी बदले जाते हैं, हेराफेरी भी होती है, सब तरह की धांधली होती है। जब इतना हाई प्रोफाइल आप चुनाव लड़वा रहे हैं, आप सीसीटीवी क्यों नहीं लगाते हैं? स्ट्रांग रूम में भी सीसीटीवी होना चाहिए।
नहीं रहता है, स्विच ऑफ कर देते
नहीं, स्विच ऑफ क्यों? अब पब्लिक डोमेन में बाहर लगाइए।
हैं, एक घंटा के लिए लाइन चली जाती।
नहीं नहीं, लाइट कैसे जाएगी? आप उसका इंतजाम करिए और पब्लिक डोमेन में रखिए। हर बूथ पर स्ट्रांग रूम पर सीसीटीवी कैमरे लगे और डिस्प्ले होता रहे 24 घंटे तक, जब तक कि काउंटिंग की पूरी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाए। इसका सवाल हम लोगों ने बार बार उठाया, भाई वोट हम दे रहे हैं तो हमारा वोट किधर गया, कम से कम मेरे हाथ में देखने तो दो, देख के हम डब्बे में डालेंगे। तो वो कर रहे हैं, बहुत टाइम लग रहा है। लाखों लाख रुपया जो है बैंक वाला 2 मिनट में गिन देता है, वहां मशीन लगा के 2 मिनट में, 1 घंटा में कितना लाख गिन देगा।
और इनको वोट गिनने में खाली टाइम लग रहा है। लगता है कि और दुनिया में कहीं चुनाव नहीं हो रहा है, खाली भारत में ही चुनाव हो रहा है, अमेरिका में नहीं हो रहा है, यूके में नहीं हो रहा है, जर्मनी में नहीं हो रहा है। तो पूरे चुनाव प्रक्रिया पर जिस तरह से इलेक्शन कमीशन हाई हैंडेडनेस दिखा रही है, उससे लग रहा है कि दाल ही नहीं पूरी दाल काली है। तो इनसे हम क्या उम्मीद करें? लेकिन जो चुनाव लड़ रहे हैं, जिनको एमएलए एमपी मिनिस्टर बनना है, सरकार बनाना है, वो इलेक्शन के बाद क्यों इसमें सवाल उठाते हैं? बार बार लगातार हम लोग कहते रहे कि लोग कम से कम आप टेस्टिंग करिए, लोग को देखिए कि इसके खिलाफ लोग सड़क पे आते हैं कि नहीं आते हैं। तो राजनीतिक दलों ने आंदोलन, किसी भी मुद्दों पर आंदोलन करना बंद कर दिया है। हमारी शिकायत ये है कि रोजगार का सवाल हो, महंगाई का सवाल हो, सांप्रदायिक हिंसा का सवाल हो, चुनावी प्रक्रिया में धांधली का सवाल हो, किसी मुद्दे पर राजनीतिक दलों ने पूरा आंदोलन करना, लोगों को मोबिलाइज करना, लोगों को पॉलिटिसाइज करना, किस मुद्दे पर सड़क पे आओ, ये बंद कर दिया है। मुझे लगता है कि राजनीतिक दलों को फिर से सोचना चाहिए।
इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए Limra News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।